Satlok Dham TV को सब्सक्राइब ज़रूर करें।
नमस्कार सर।
नमस्ते जी।
सर क्या नाम है आपका?
Dinesh Das,
सर कहाँ से हैं आप?
खरगोन जिला MP।
सर Sant rampal जी महाराज से नाम दीक्षा आपने कब ली?
सर दास ने Sant rampal जी महाराज से नाम दीक्षा 21 जनवरी 2011 को ली।
सर Sant rampal जी महाराज से नाम दीक्षा लेने से पहले क्या आप कोई भक्ति साधना भी करते थे?
सर Sant rampal जी महाराज के शरण में आने से पहले दास 2001 से जय गुरुदेव के अंदर था, उसके पहले देवी देवता की भक्ति करता था और जय गुरुदेव के साथ में रह के बड़े बड़े काफिले करे और जय गुरुदेव के साथ में रह के सारी संगत में प्रचार प्रसार करते थे। उसके बाद भी दास को बहुत ही हानि हुई और घर में कलह कलेश और हमारे एक दस साल का बेटे की मृत्यु हो गई थी और मेरी पत्नी मेंटल टाइप हो गई थी और हमारा घर भी बर्बाद हो गया था। हम पहले इंदौर में रहते थे, वो घर को हमने सस्ते भाव में बेच के फिर हम खरगोन चले गए और हमारी आर्थिक स्थिति भी बहुत ही ख़राब हो गई थी और हम बिल्कुल बेघर हो गए थे और हम किराए से रहने लग गए थे। जय गुरुदेव पंथ में सर दास सन 2000 से 2010 तक रहा। जय गुरुदेव पंथ की भक्ति करते हुए हमें कोई भी लाभ नहीं हुई है।
सर आप Sant rampal जी महाराज की शरण में कैसे आए?
Sant rampal जी महाराज की शरण में सर ऐसे आए कि दास पर्सनल काम से सूरत जा रहा था। वहाँ पर एक Sant rampal जी महाराज के शिष्य पाम्पलेट बांट रहे थे। उस पाम्पलेट में लिखा हुआ था, अवश्य जानिए जीव हमारी जाति है, मानव धर्म हमारा, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई धर्म नहीं का न्यारा। फिर लिखा हुआ था, कौन ब्रह्मा का पिता, कौन विष्णु की माँ, शंकर का दादा कौन है। ये प्रश्न सुनकर मेरे पैरों के नीचे से जमीन खिसक गई और मैंने दास ने यह सोचा कि जब हम जय गुरुदेव में थे तो भी देवी देवता की पूजा करते थे, सब कुछ करते थे और यहाँ पर तो बता रहे हैं कि कौन ब्रह्मा का पिता, कौन विष्णु का माँ, शंकर का दादा कौन है। फिर आगे लिखा हुआ था, माता दुर्गा अष्टंगी का पति कौन है। फिर मैंने सोचा, फिर ब्रह्मा विष्णु महेश किसकी भक्ति करते हैं? जब ब्रह्मा विष्णु महेश और किसी की भक्ति करते और वो पाम्पलेट देने वाला जो Sant rampal जी महाराज का शिष्य था वो चला गया। मैं उसको ढूँढने लगा, ढूंढते ढूंढते Sant rampal जी महाराज की दया हुई और वो मेरे सामने आया और उन्होंने मेरे को पुस्तक दी और घर मैंने उस पुस्तक को पढ़ा। पुस्तक को पढ़ने के बाद में Sant rampal जी महाराज के आश्रम में गए और वहाँ जाके हमने 21 जनवरी 2011 को नाम दीक्षा ली।
सर हमने सुना है कि जो भी श्रद्धालु Sant rampal जी महाराज से नाम दीक्षा लेता है उनको बहुत सारे लाभ प्राप्त होते हैं, चाहे वो आध्यात्मिक हो, भौतिक हो, शारीरिक हो या मानसिक हो। तो क्या Sant rampal जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के बाद आपको भी कुछ लाभ प्राप्त हुए?
सर Sant rampal जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के बाद में दास को जब मस्से की बीमारी थी तो वो दो से तीन डॉक्टरों को दास ने बताया, उन डॉक्टरों को बताने के बाद भी वो मस्से की बीमारी सही नहीं हुई। ये मस्से की बीमारी करीब मेरे को तीन साल से थी भगत जी, और कोई भी डॉक्टरों ने गोली दवा देते गए, मैं ऑपरेशन नहीं करवा रहा था, डर रहा था, मेरे को नहीं ऑपरेशन नहीं करवाऊँगा। फिर Sant rampal जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के बाद में दास जब पहली बार आश्रम में गया और जब दूसरी बार हम तारीख पे जाते थे तो उस टाइम मैं सुबह सुबह संडास के लिए गया था। वहीं देखा कि लेटरिन के रास्ते में मतलब पूरा ब्लड ही ब्लड निकल गया। मैं एकदम देख के घबरा गया कि ये क्या हो रहा। पर Sant rampal जी महाराज की दया ऐसी हुई कि कुछ देर के बाद वो दर्द भी खत्म हो गया और उस दिन के बाद आज तक मेरे को मस्से की कोई भी शिकायत नहीं है और ना कोई दर्द होता है। Sant rampal जी महाराज की दया से मेरे मस्से की बीमारी आशीर्वाद मात्र से खत्म हो गई। सर, Sant rampal जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के पहले मैं जय गुरुदेव पंथ में था और जय गुरुदेव पंथ में रहते रहते हमारे बेटे की मृत्यु हो गई थी। दस साल का बेटा था और हमारी दस साल के बेटे की मृत्यु होने के बाद में हमारी जो पत्नी थी उनका मानसिक संतुलन भी खराब हो गया था और मानसिक संतुलन खराब होने की वजह से वो इंदौर में रह नहीं पाए। बोले कि अपन को ये मकान छोड़ना है, यहाँ पर नहीं रहेंगे, अपन खरगोन चले जाएंगे। तो फिर हम खरगोन आ गए और खरगोन आने के बाद में हम किराए से रहने लगे। उसके बाद में धीरे धीरे Sant rampal जी महाराज की खबर मिली तो दास पहले गया, उसके बाद में दूसरी बार पत्नी को भी लेके गया था साथ में, Sant rampal जी महाराज के आश्रम में लेके गए तो वहाँ पर उन्होंने देखा, सब समझा, Sant rampal जी महाराज का सत्संग सुना। उसके बाद में उन्होंने भी नाम दीक्षा ले ली। उसके बाद में वो बिल्कुल अच्छे हो गए। आज Sant rampal जी महाराज की भक्ति करते हैं और भक्ति करते करते आराम से आज उनको कोई भी टेंशन नहीं है और मालिक की दया से मौज है। उसके बाद में भगत जी दास को फिर एक लाभ और हुआ। Sant rampal जी महाराज से नाम दीक्षा लेने से पहले दस साल का बेटा बचपन से बिल्कुल भी बोलता नहीं था, न उनकी मम्मी को कुछ उसकी आवाज़ समझ में आ रही थी, न मेरे को तो बिल्कुल समझ में नहीं आती थी क्या बोलता है। जब हम Sant rampal जी महाराज के वहाँ पर गए और जब Sant rampal जी महाराज आशीर्वाद देने आते हैं, वहाँ पर दास ने प्रार्थना लगाई कि मालिक ये आपका बच्चा बचपन से नहीं बोलता, तो आप दया करो मालिक। Sant rampal जी महाराज आशीर्वाद दे के चले गए। फिर दो कदम वापस आए, बोले बेटा आज से फिर ये बोलने लग जाएगा। उसके बाद में कुछ ही दिन पश्चात Sant rampal जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के बाद में मेरा जो लड़का था, मेरा जो बेटा था, वो दस साल तक बिल्कुल भी बोल नहीं रहा था। ये गु-, गूंगा टाइप था, उसकी आवाज़ साफ नहीं निकल रही थी। पर Sant rampal जी महाराज के आशीर्वाद मात्र से आज वो बिल्कुल बोलने लग गया और मालिक की दया उसके ऊपर भी हो गई। उसके बाद में सर एक लाभ और बताता हूँ।
हमारी बेटी का भी सर दर्द करता था और जब पाँच साल से पहले पहले उसको हम बहुत पैसा लगा चुके थे और वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं होती थी। बहुत सारे डॉक्टरों के पास ले जाते थे। डॉक्टरों ने मेरे लड़के को माइग्रेन बता दिया इनके सर में दर्द हमेशा बना रहेगा। और Sant rampal जी महाराज से नाम दीक्षा उस बेटी ने भी ले ली। और Sant rampal जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के बाद में आज वो <clears throat> बिल्कुल ठीक है, उनकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही और पढ़ाई बिल्कुल हो चुकी उनकी। उसके बाद में सर एक लाभ और दास को हुआ। Sant rampal जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के बाद में Sant rampal जी महाराज इस दास को सतलोक ले गए थे। दास को Sant rampal जी महाराज विमान लेके आए और बोले कि बेटा सतलोक चलो। दास उस टाइम क्या मतलब मालिक की मौज थी। दास ने बोला कि Sant rampal जी महाराज आज नहीं, मैं कल चलूँगा। तो फिर परमात्मा चले गए। दास एकदम हड़बड़ा के उठा और एकदम रोने लग गया कि मालिक आज Sant rampal जी महाराज कितनी बड़ी दया होती है और दास ने मना कर दिया। पर परमात्मा ने दास को बिल्कुल अपने सीने से लगाया और दूसरे रोज वही टाइम पे बिल्कुल Sant rampal जी महाराज विमान लेके आए और बोले कि बेटा चलो सतलोक चलो। दास ने भी बोला हाँ परमात्मा, हाँ गुरुजी, बिल्कुल दास आपका तैयार है, चलो। मालिक ने विमान में बिठाया और Sant rampal जी महाराज के साथ में विमान में बैठ के जब चले उस टाइम बहुत सारे जीव नरक के अंदर पड़े थे, हाहाकार मचा रहे थे, खूब चिल्ला रहे थे, हे Sant rampal जी महाराज हमें बचाओ बचाओ, हमने आपको न पहचान करके हमने बहुत बड़ी गलती कर ली। और Sant rampal जी महाराज वहाँ पर रोने लगे और दास भी खूब रो रहा था। और वहाँ पर मालिक ने बोला कि देखो बेटा इन्होंने भक्ति नहीं करी तो ये यहाँ पर इतनी परेशानी मारे। फिर मालिक और आगे दास को लेके चले। जब ब्रह्मा विष्णु महेश और गणेश जी का लोक दिखाया। अगर Sant rampal जी महाराज अगर साथ में नहीं होते तो क्या मालूम उस लोक में भी अपन कहीं ना कहीं भटक जाते। फिर वहाँ से आगे जैसे चले तो धर्मराज के अदालत में गए। धर्मराज के अदालत में जैसे गए, धर्मराज ने अपनी कुर्सी एक साइड छोड़ दी और एक साइड खड़ा हो गया। Sant rampal जी महाराज वहाँ पर विराजमान हो गए और वहाँ के धर्मराज ने बोला कि देखो ये आत्मा, ये Sant rampal जी महाराज है, ये पूर्ण परमात्मा है, ये kabir साहब के अवतार है, इनकी शरण कभी में मत छोड़ना, नहीं तो फिर हम तो क्या है जन्म मरण के चक्कर में फंसे, ब्रह्मा विष्णु महेश और ये जितने भी देवी देवता है सब जन्म मरण के चक्कर में फंसे। फिर Sant rampal जी महाराज वहाँ से फिर आगे बढ़े तो जब एक गेट बहुत बड़ा आता है, वहाँ पर काल भगवान बैठा रहता है। अगर Sant rampal जी महाराज की शरण में थे नहीं तो फिर वहाँ पर जाने से उस विकराल शरीर को देखने से अपन को इतना डर लगता है कि पूछो मत। मैं थोड़ा वहाँ पर डर रहा था। Sant rampal जी महाराज ने बोला कि बेटा डरो मत, यहाँ पर सतनाम का सुमरण करो। जैसे ही दास ने सतनाम का सुमरण करा तो एकदम काल बहुत बड़ा था, वो एकदम नीचे झुक गया। जैसे नीचे झुका, परमात्मा Sant rampal जी महाराज आगे चले, दास भी उन्हीं के ऊपर पैर रख के आगे चला और एकदम आगे जाने के बाद में एकदम वो सीधा हो गया। आगे जैसे चले बस वहाँ से फिर सतलोक में चले गए। सतलोक जाने के बाद में बहुत ही वहाँ पर बड़े बड़े पहाड़ है, हीरा जवाहरात के, न-, दूधों की नदी है और अमृत जल है, और वहाँ पर बहुत सारी हंस आत्माएं, और परमात्मा ने दास को वहाँ पर छोड़ दिया और हंस आत्माएं मेरे आसपास सब खड़ी हो गई। दास के आसपास हंस आत्माएं खड़ी हो गई और हंस आत्माएं बोलने लगी कि देखो मृत्यु लोक से एक आत्मा Sant rampal जी महाराज यहाँ पर लेके आए। तो Sant rampal जी महाराज ने बोला कि इस आत्मा को अपना घर दिखा दो और सब पूरे ब्रह्मांडों को दिखा दो। तो संत जब वो आत्माएं मेरे को लेके चली और मेरा घर दिखाया, घर वहाँ पर इतना बड़ा था भगत जी, एक पृथ्वी के बराबर, मतलब ये इंदौर शहर कहीं नहीं लगता, इससे भी बहुत बड़ा वहाँ पर अपना एक घर है। और वहाँ पर फल फ्रूट ऐसे है कि अगर एक को तोड़ लो तो दूसरा वहाँ पर तैयार हो जाए। तो दास की स्थिति थी, दास को पपीता खाने की बहुत शौक था, तो दास ने पांच पपीते बड़े बड़े एक साथ तोड़े। पांच पपीते एक साथ तोड़े तो वहाँ पर पांच पपीते वापस वहीं के वहीं लग गए और गुरुजी दूर से देख के दास को हंस रहे थे। फिर मालिक Sant rampal जी महाराज को बोला, हम इनको मालिक Sant rampal जी महाराज मैं एक पपीता थोड़ा सा खा लूँ। बोले हाँ बेटा खा ले। पपीता जैसे मैंने खाई, फिर परमात्मा ने बोला कि बोला कि बेटा चलो वहाँ पर आपको परमात्मा के दर्शन करवा। वहाँ पर जैसे परमात्मा जो गुम्बज के ऊपर विराजमान थे kabir परमात्मा, और kabir परमात्मा जैसे विराजमान थे वही Sant rampal जी महाराज भी उनके अंदर समा गए। मतलब kabir परमात्मा Sant rampal जी महाराज दोनों एक ही है। पूर्ण परमात्मा Sant rampal जी महाराज धरती पर आए हैं और यहाँ पर अपना जीवों को ज्ञान बता के अपना उद्धार कर। फिर कुछ ही देर बाद Sant rampal जी महाराज ने दास को बोला कि बेटा आप नीचे जाओ। मैं वहाँ पर बहुत रोने लग गया कि मालिक अब दास को नीचे ना भेजो, अब मैं यहीं रहूँगा। बोले नहीं बेटा आपको नीचे जाना पड़ेगा, अपने भाई बहन जो भी है उनको सबको समझाना है, वहाँ पर प्रचार प्रसार करना और आपको फिर वापस आपके पास सतनाम है, फिर सार नाम मिलेगा, फिर आपको हम यहाँ पर लेके आएंगे, फिर आपको यहीं रहना पड़ेगा। फिर Sant rampal जी महाराज की दया से दास को नीचे भेजा। फिर एकदम मेरी नींद खुली और मेरे को ऐसा लगा कि मालिक ने आज दास के ऊपर दया करी।
तो जो लोग आज आपको देख रहे हैं वो भी बीमार हैं या परेशान हैं, उनके लिए आप क्या कहना चाहेंगे?
सर, भगत समाज जो दास को देख रहा है, दुनिया वालों से, भगत समाज से प्रार्थना ही कर सकते हैं कि दुनिया वालों, पूर्ण परमात्मा संत रामपाल जी महाराज धरती पर आए हैं, उनको पहचानो। खास करके दास अपने रिश्तेदारों को, भाई बहन छोटे बड़े जो अपने रिश्तेदार हैं उनको मैं बोलता हूँ, सबको इस प्रार्थना करना चाहता हूँ कि आप जल्दी से जल्दी संत रामपाल जी महाराज को समझो, उनकी बुक ज्ञान गंगा पुस्तक, गीता तेरा ज्ञान अमृत, जीने की राह, ये सब पढ़ो और संत रामपाल जी महाराज की शरण में जल्दी से जल्दी आओ और अपना कल्याण कराओ।
सर, Sant rampal जी महाराज से नाम दीक्षा कैसे ले सकते हैं?
संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा ऐसे ले सकते हैं, जो टीवी पर जो सत्संग आता है संत रामपाल जी महाराज का साढ़े सात से साढ़े आठ बजे तक, उस टीवी के नीचे एक पट्टी चलती है, उस पट्टी पर satlok ashram के कुछ नंबर दिए जाते हैं, उस नंबर पर संपर्क करके आपको बता दिया जाएगा जो आपका नज़दीकी नामदान सेंटर है वहाँ को आपको पता दिया जाएगा और वहाँ से आप नाम दीक्षा बिल्कुल आसानी से ले सकते हैं।
धन्यवाद सर।
सत साही।